Hello everyone, welcome back to my channel TETCLASSESWITHCHITRA। तो स्टूडेंट्स, आज मैं आपके लिए हिस्ट्री में नया चैप्टर लाई हूँ जिसका नाम है सिन्धु घाटी सभ्यता। ये हमारे प्राचीन इतिहास का एक चैप्टर है और पहला चैप्टर जो प्राचीन भारत का, वो मैं पहले पिछली वीडियो में करवा चुकी हूँ। अगर जिसने भी वो नहीं देखा है तो प्लीज़ मैं उसको अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बॉक्स में वो लिंक डाल दूँगी, आप वहाँ से जाकर पहले वो चैप्टर देखिएगा, उसके बाद आपको ये दूसरा चैप्टर समझ आएगा। इसका चैप्टर है सिन्धु घाटी सभ्यता। तो सिन्धु घाटी सभ्यता जो है वो हमारा आर्ध ऐतिहासिक काल का भाग है, याद रखिएगा। अब आप कहोगे आर्ध ऐतिहासिक काल क्या होता है, तो ये मैं पिछले चैप्टर में थोड़ा सा आपको रिमाइंड करा देती हूँ कि प्राचीन भारत को हमने तीन भागों में डिवाइड किया था। सबसे पहले को बोलते हैं हम प्रागैतिहासिक काल, दूसरे को अर्ध ऐतिहासिक काल और तीसरे को मैंने बताया था ऐतिहासिक काल। तो प्रागैतिहासिक काल वो काल होता है हमारे पास कोई भी लिखित साक्ष्य नहीं है जिसके लिए हम पूरी तरह किस पे डिपेंड है, पुरातात्विक साक्ष्यों पर। यानी जो भी हमें अवशेष खुदाई के दौरान मिले हैं, जो भी स्थल से, जो पुरा स्थल से जो भी चीज़ें हमें मिली, सिर्फ उन्हीं को देखकर हम बत, बत, बता सकते हैं कि वो प्रागैतिहासिक काल का क्या एक नमूना है। दूसरा होता है आद ऐतिहासिक काल। तो आद ऐतिहासिक काल वो काल है जिसके हमें लिखित साक्ष्य तो हैं हमारे पास, पर अभी तक वो हमें पढ़, हम उसे पढ़ नहीं पाए, ये ठीक है। और तीसरा था हमारा ऐतिहासिक काल। ये वो काल है जिसके हमें लिखित साक्ष्य भी हैं हमारे पास और हम उसे अच्छे से पढ़ भी पाए हैं। वैदिक काल से लेकर जितने भी हमारे बुक्स वगैरह, जो भी हमें रिटर्न में जितने भी हमें साक्ष्य मिले वो हम अच्छे से पढ़ पा रहे हैं, तो इसीलिए उसे बोला जाता है ऐतिहासिक काल। तो आज हम करेंगे आद ऐतिहासिक काल, मतलब लिखित साक्ष्य तो हैं, मैं थोड़ा सा करा देती हूँ, लिखित साक्ष्य परंतु पढ़े नहीं जा सके, इसको बोलते हैं आद ऐतिहासिक काल। और इसी का एक एग्जाम्पल क्या है हमारा सिन्धु घाटी सभ्यता। सिन्धु घाटी सभ्यता विश्व की सभ्यताओं में से भी इसको एक बोला जाता है। इसी के साथ हमारी जो हमारी नील नदी की सभ्यता है, मेसोपोटामिया सभ्यता है, चीन की सभ्यता है, तो उसी में से एक क्या है हमारी सिन्धु घाटी सभ्यता। ये सभ्यता मतलब होता है, आप बोल सकते हैं कि बहुत सारे लोग जब एक जैसी भाषा, एक जैसा पहनावा, खान पान या एक जैसी रूपरेखा, मतलब एक तरह का चलन इख्तियार करते हैं, तो वो क्या बन जाती है, सभ्यता बन जाती है, याद रखिएगा। और सर्वाधिक स्थल सबसे ज़्यादा कहाँ पाए गए थे, सिंधु नदी या सिंधु घाटी सभ्यता हमने नाम दिया है। एग्जाम्पल है जैसे मोहनजोदड़ो, आमरी, चौहदड़ो, कोटदीजी, ये सब क्या है हमारी रोपड़, ये सारी सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल हैं।
और सबसे पहला खोजा गया स्थल भी कौन सा था हमारा? हड़प्पा। इसीलिए इस सभ्यता का एक और नाम है जिसे बोला जाता है हड़प्पा सभ्यता या Harappan Civilisation, आपने बहुत सुना होगा। कौन सी जगह पर था ये? रावी नदी के किनारे हमें पाया गया स्थल है ये, ठीक है। हड़प्पा कौन, कौन सी नदी के किनारे पर था? रावी नदी के किनारे। तो सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे पहले कांसे का उपयोग हुआ था और ये इतने सर्वाधिक, मतलब इतनी ज़्यादा मात्रा में हुआ कि इस सभ्यता को क्या बोला जाने लगा, कांस्य युगीन सभ्यता भी बोला जाता है। तो याद रखिएगा, कांस्य युगीन सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता और सिंधु घाटी सभ्यता तीनों एक ही सभ्यता के लिए हम यूज़ करते हैं। ये सभ्यता जो थी पूरी तरह से नगरीय थी। कई बार, बहुत बार क्वेश्चन आता है कि हड़प्पा सभ्यता कैसी सभ्यता थी, ग्रामीण या नगरी, नगरी कर, नगरीकृत। तो याद रखिएगा हड़प्पा सभ्यता कैसी थी, पूरी तरह नगरीय सभ्यता थी। बहुत ही अच्छे से इसके घर बने हुए थे। जो, जो भी मिले हैं अवशेष घरों के जो मिले हैं वो आयताकार या चौकोर घर मिले हैं, एक के ऊपर बहुमंजिला भी मिले हैं कहीं, ठीक है। ज़्यादातर घरों में क्या होता था, अंदर ही क्या होता था, बड़े-बड़े स्नानागार, बाथरूम वगैरह पाए गए हैं। जो यहाँ की नालियाँ थी सबसे ज़्यादा फेमस है हड़प्पा की नालियाँ, बिल्कुल एकदम बराबर लेवल पर थी, समकोण पर, मतलब 90 डिग्री के एंगल पर एक दूसरे को काटती थी। इतनी शानदार तरीके से ये सभ्यता, मतलब इस सभ्यता का जो, जिसे कहते हैं ना कि जिसने भी डिज़ाइन किया जो पूरे नगरों का, वो बहुत ही ज़बरदस्त डिज़ाइनिंग थी। इसीलिए इसको क्या बुलाता है, नगरीकृत सभ्यता या फिर नगरीय सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता कैसी थी, हमारी नगरीय सभ्यता। ये आप साथ-साथ याद करते हुए भी चलेंगे। नेक्स्ट है, सबसे पहले कांसे का तो हमने उपयोग ही किया, चांदी और कपास का प्रयोग का श्रेय भी हड़प्पा सभ्यता को जाता है। एक चीज़ है यहाँ पर, बहुत बार ये क्वेश्चन आता है और बच्चे फंस जाते हैं, हड़प्पा सभ्यता में मंदिर का कोई भी साक्ष्य नहीं मिला है। याद रखिएगा, दोबारा बोल रही हूँ, हड़प्पा सभ्यता में मंदिर का कोई साक्ष्य नहीं मिला है। यहाँ पर एक सेल खड़ी, एक ऐसा पत्थर था जिसकी मोहरें बनती थी। हड़प्पा सभ्यता सबसे ज़्यादा तो है अपनी नगरीय सभ्यता के लिए फेमस। दूसरा, हड़प्पा सभ्यता पूरी तरह किस पे थी, व्यापार के लिए प्रसिद्ध थी। याद रखिएगा, हड़प्पा सभ्यता का जो व्यापार था वो बहुत दूर दूर तक था। नील नदी, मेसो और जो तुम कहते हो ना कि मिस्र की थी, मेसोपोटामिया जो दजला और फरात है या चीन, इन सब में एक जैसी मोहरें पाई गई हैं। और वो किससे रिलेट करती है, हड़प्पा सभ्यता से। और वो मोहरें बनती थी हमारी सेल खड़ी, एक सेल खड़ी एक पत्थर होता है उससे ही मोहरें बनती थी। और चर्ट पत्थर के बाट बनते थे उस वक्त। बाट तो आपको पता ही होगा, तोल तराजू में जो बाट रखे जाते हैं तो कैसे बनते थे पहले, किससे बनते थे, पत्थर से। और पत्थर भी कौन सा था वो, चर्ट पत्थर। ये याद रखिएगा, सेल खड़े की तो मोहरें थी, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, सेल खड़े की मोहरें मतलब आदान प्रदान किसमें होता होगा, मोहरों में। लेकिन और जब नाप तुलाई होती थी तो तब किसके बाट का यूज़ होता था, हमारे चर्ट पत्थर का उपयोग होता था। क्योंकि हड़प्पा सभ्यता, दोबारा बोल रही हूँ, अपने व्यापार के लिए बहुत प्रसिद्ध है, ठीक है। लोहे का भी इन्हें ज्ञान नहीं था, नहीं पे निशान लगा लेंगे। मंदिर और लोहा ना में शामिल है। बोला जाता है कि हड़प्पा के लोग अगर कांसा यूज़ करते थे तो क्या वो लोहे का भी ज्ञान लोहे का भी यूज़ करना जानते थे? तो याद रखिएगा, हड़प्पा के लोगों को लोहे के बारे में बिल्कुल जानकारी नहीं थी। नेक्स्ट है पिगट महोदय, स्टुअर्ट पिगट जो एक इतिहासकार है, उन्होंने लिखा है हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को पिगट महोदय ने क्या बोला है कि एक विशाल साम्राज्य की दो जुड़वा राजधानियाँ थी। अगर देखा जाए तो इतना बड़ा साम्राज्य था, विशाल साम्राज्य, उसकी कितनी राजधानियाँ थी? दो, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो। और किसने बोला है? स्टुअर्ट पिगट। ये याद रखिएगा स्टूडेंट्स। नेक्स्ट है हमारा समय निर्धारण। अब हम कैसे पता लगाते हैं कि ये हड़प्पा या सिंधु सभ्यता से संबंधित हैं, ये जो जितने भी हमें साक्ष्य मिलते हैं, तो समय का निर्धारण कैसे किया जाता है? रेडियो कार्बन सी फोर्टीन के आधार पर। याद रखिएगा, हम सभी में एक कार्बन का तत्व पाया जाता है हमारी हड्डियों में, उसी को ही चेक करके पता लगाया जाता है कि किस चीज़ की कितनी उम्र है। तो इसको बोलते हैं रेडियो कार्बन सी फोर्टी, यानी कार्बन फोर्टीन के आधार पर ही हमने इस सभ्यता के बारे में पता लगाया कि इसका समय का निर्धारण इस समय ये चल रही होगी सभ्यता। तो कुछ लोगों का मत है कि ये 2350 से 1750 ईसा पूर्व की सभ्यता है। कुछ बोलते इतिहासकार कि क्या ये 2350 से 1750 ईसा पूर्व, ठीक है, जिसे इंग्लिश में बीसी बोला जाता है। और कुछ का मत है कि ये 2400 से 1800 ईसा पूर्व के दौरान की सभ्यता है। तो दोनों ही अगर क्वेश्चन में आ जाते हैं ना, तो दोनों ही मत क्या है, ही सही है। कुछ नेक्स्ट है, हम सभ्यता का विस्तार देखेंगे। अब हमने बोला इतना विस्तृत साम्राज्य था, वो कहाँ से कहाँ तक था, यानी उत्तर से दक्षिण में कहाँ तक फैली हुई थी ये, मांदा जम्मू कश्मीर से लेकर दैमाबाद महाराष्ट्र तक। और अगर हम देखें पूर्व से लेकर पश्चिम तक, तो पूर्व में कौन है, आलमगीरपुर, यानी यूपी से लेकर कहाँ तक फैली थी, सुत कांगेडोर बलूचिस्तान पश्चिम तक। नेक्स्ट है हड़प्पाई स्थल। अब हम हड़प्पाई स्थल देखेंगे कि कौन कौन से सिंधु घाटी या हड़प्पा स्थल हमें मिले हैं, कौन कौन से नगर हैं यहाँ के फेमस और वहाँ नगर हैं, किन नदियों के किनारे बसे हुए थे ये नगर, ठीक है, कौन किन्होंने इसकी खोज की है और वर्तमान में ये कहाँ पर हैं, और प्लस इनकी विशेषताएं क्या हैं, क्यों हम इनके बारे में पढ़ रहे हैं, और यानी कि हमें यहाँ से क्या-क्या साक्ष्य मिले हैं। हड़प्पा के जितने भी नगर मिले हैं, याद रखिएगा वो नगर दो भागों में विभाजित थे। ज़्यादातर नगर जो हड़प्पा के मिले थे वो कैसे थे, दो भागों में विभाजित थे। जो पश्चिम का एरिया था वो थोड़ा ऊपर था, पश्चिम का एरिया क्या था, थोड़ा सा ऊपर की तरफ था, उसे बोला जाता है दुर्ग क्षेत्र। और जो पूर्व का हिस्सा था वो थोड़ा सा नीचे ढलान की तरफ था, तो उसे बोला जाता है निचला नगर। तो पश्चिमी हिस्से में रहता था राजा, उसका परिवार और उसका सैन्य शक्ति पूरी, ठीक है। और पूर्व में रहता था सामान्य जनता। और ये जो क्षेत्र थे ये बाहर से क्या थे, किलेबंदी थी, दुर्गीकृत से, ईंटों की चिनाई से क्या कर रखे थे, ये बंद कर रखे थे। ये इसलिए भी था कि दूसरा राजा कोई या दूसरे एरिया के लोग इन पे अटैक ना करें, तो अपनी सुरक्षा के लिए इन्होंने क्या करा रखा था, मतलब किलेबंदी करवा रखी थी। किले को पूरी तरह से क्या कर रखा था, बंद कर रखा था। और ऐसे ये दोनों क्षेत्र क्या थे, किलेबंदी और की थी, दोनों की अलग अलग। याद रखिएगा किलेबंदी कैसी थी, अलग अलग थी, इसकी अलग थी और निचला नगर की अलग थी। चलिए हड़प्पा के स्थल करते हैं, कौन कौन से थे। तो सबसे पहला नगर मिला है हमें हड़प्पा, जिसके नाम पर इस सभ्यता का नाम रखा गया हड़प्पा सभ्यता। तो हड़प्पा कौन सी जगह पर था? रावी नदी के तट पर है। हड़प्पा कौन सी जगह पर मिला है? रावी नदी के तट पर। और किसने खोज की थी? दयाराम साहनी ने 1921 में। ये क्वेश्चन स्टूडेंट्स ऐसे ही आते कई बार सीक्वेंस में लगाओ कि कौन सा पहले मिला, कौन सा बाद में मिला, या कौन उनके खोज करता थे, किस नदी पर स्थित था वो नगर, और क्या-क्या उसकी विशेषताएं थी, क्या-क्या साक्ष्य मिले हैं। तो इसीलिए मैंने एक चार्ट बना दिया, इसके माध्यम से हम बहुत ईजीली समझ पाएंगे ये। तो सबसे पहला नगर था हमारा हड़प्पा, और वर्तमान में मोंटगोमरी जिला पंजाब, सिंध जो प्रांत है पंजाब यानी पाकिस्तान वाले एरिया में है ये वर्तमान में हड़प्पा। और क्या-क्या मिला है, क्यों से साक्ष्य मिले? अभिलेख युक्त मोहरे। हड़प्पा से हमें ऐसी मोहरें मिली है जिसमें क्या है, अब कुछ लिखा हुआ है, चिन्ह अंकित है, ठीक है। नेक्स्ट है चूना पत्थर से निर्मित एक नटराज शिव मूर्ति मिली है। आर थर्टी सेवन का कब्रिस्तान आ, आया आता है कि कई बार कि हड़प्पा से आर थर्टी सेवन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आर थर्टी सेवन एक कब्रिस्तान का नाम है, वो कहाँ से मिला है हमें? हड़प्पा से। दूसरा है अन्नागार। हड़प्पा से सबसे ज़्यादा क्या मिले? अन्नागार, मतलब हम अनाज को स्टोर करके रखते हैं, तो वो सबसे ज़्यादा कहाँ मिले हमें? हड़प्पा से। अनाज कूटने के वृत्ताकार चबूतरे मिले हैं। अनाज कूटा जाता था तो जैसे अवतल चक्कियाँ जिसे कहते हैं, कुछ इस तरह की गोल गोल वृत्ताकार, तो वो भी मिले हैं यहाँ से। और श्रमिक आवास, यानी कि यहाँ पर श्रमिकों के लिए आवास के लिए जो रहने के लिए जगह भी मिली है कि श्रमिक यहाँ पर रहते होंगे, तो उनके आवास स्थल के भी साक्ष्य मिले हैं। दूसरा है हमारा मोहनजोदड़ो, सेकंड नंबर पर। कौन सी नदी पर है? सिंधु नदी पर था। किसने खोज की थी? राखल दास बनर्जी, 1922 में इन्होंने खोज की थी। कौन सी जगह पर है? अब वर्तमान में लरकाना पाकिस्तान में स्थित है ये जगह, ठीक है। क्या मिला है? तो ये सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल था ये मोहनजोदड़ो। मृतकों का टीला भी बोला जाता है स्टूडेंट इसे, लेकिन सच्चाई है कि यहाँ से एक भी मृतक व्यक्ति का कोई भी साक्ष्य नहीं मिला, याद रखिएगा। नर्तकी की एक कांस्य मूर्ति मिली है, नाचते हुए एक नर्तकी की क्या मिली है? कांस्य की मूर्ति मिली है। विशाल स्नानागार, मोहनजोदड़ो फेमस है अपने स्नानागार, बात जिसे कहते हैं ना, बड़े-बड़े स्नानागार मिले हैं यहाँ पर। तो क्या है, विशाल स्नानागार मिला है जो विशेष अवसरों पर ही शायद यूज़ होता था, बड़े-बड़े लोग यूज़ करते थे, विशेष अवसरों पर उसे यूज़ किया जाता था। और स्नानागार के चारों तरफ अलग-अलग क्या मिले, रूम्स मिले जहाँ पर वो कपड़े वपड़े चेंज करते थे। औरतों के लिए अलग था, अब आदमियों के लिए अलग था। कुछ इस तरह का बहुत बड़ा एक क्या मिला है हमें, बाथ टब जिसे बोलते हैं, स्नानागार।
सर्वाधिक मोहरे, सबसे ज़्यादा मोहरे भी मोहनजोदड़ो से मिली है हमें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है मोहनजोदड़ो। नेक्स्ट है पशुपति शिव की मोहर मिली है, यहाँ से हमें मूर्ति मिली थी, याद रखिएगा चूना पत्थर से निर्मित हड़प्पा से क्या मिली थी, नटराज की मूर्ति। लेकिन यहाँ पर शिव की जो मो, मोहर मिली है, मोहर पर क्या है, पशुपति शिव की क्या है, चिन्ह अंकित है, ठीक है। जलयान नाव का चित्र से निर्मित मोहर मिली है, यहाँ पर मुर्दों का साक्ष्य नहीं मिला है, याद रखिएगा मुर्दे बोला तो इसे मृतकों का टीला जाता है, बट क्या है यहाँ पर कोई भी मुर्दे का साक्ष्य नहीं मिला है। सभागार भवन, यहाँ पर सभाएं होती थी, वो भी यहाँ से मिला है। पुरोहित बाबा या फिर दाढ़ी वाले बाबा, आपने पढ़ा होगा सिक्स की बुक में, दाढ़ी वाले बाबा या पुरोहित बाबा की क्या मिली है, एक मूर्ति मिली है। नेक्स्ट है हमारा लोथल। लोथल का है भोगवा नदी पर था। रंगनाथ राव उन्नीस सौ सत्तावन में इन्होंने क्या किया था, इसकी खोज की थी इस जगह की, और वर्तमान में अहमदाबाद गुजरात में है, ठीक है। क्या मिला यहाँ, लोथल फेमस था अपने बंदरगाहों की वजह से। लोथल गुजरात आपको पता ही है, बिल्कुल पानी के किनारे पर बसा हुआ है, अरब सागर के नज़दीक। तो क्या था यहाँ पर, बंदरगाह था, जिसका लोथल का उपयोग ज़्यादातर लोग क्या करते थे, व्यापारी लोग ज़्यादातर यूज़ करते थे, ठीक है। तो लोथल में क्या मिला है, गोदरीवाला बंदरगाह का प्रमाण, चावल के भी साक्ष्य मिले हैं लोथल में। वृत्ताकार और चौकोर अग्निकुंड मिले हैं यहाँ पर, शायद अग्नि मतलब पूजा वूजा के लिए यूज़ होते थे शायद कुंड। मृदभांड पर पंचतंत्र, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक लोमड़ी का चित्र मिला है, ठीक है, मिट्टी के बर्तन होते थे उस वक्त, और उस पर क्या मिला है, लोमड़ी का चित्र, वो भी किससे रिलेटेड है, पंचतंत्र में जो हमने लोमड़ी की स्टोरी पढ़ी थी। और चेस बोर्ड, एक वहाँ से क्या मिला है, शतरंज का जो बोर्ड है वो भी मिला है वहाँ से। कहाँ से, हमारे लोथल से। कई बार क्वेश्चन आता है कि जो सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता के लोगों का जो पसंदीदा खेल क्या था, उनका चेस था। याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन आता है कि क्या पसंदीदा खेल था, तो चेस था। और कहाँ से मिले हैं, तो लोथल से उसके साक्ष्य मिले हैं। नेक्स्ट है हमारा धौलावीरा, जो या कई बार आता है मानसर या फिर मानहर, दोनों ही सही है। मानसर या मानहर नदी के किनारे पर था। और दो बीबी लाल जी ने कब की थी इसकी खोज, 1959 में, और आर एस बिष्ट ने फिर आगे कब बढ़ाया, 1990 और इक्यानवे में। कहाँ पर है वर्तमान में, कच्छ और गुजरात में स्थित है ये जगह, ठीक है। धौलावीरा, ये ज़्यादातर जितने भी नगर थे मैंने आपको बताया था दो भागों में विभाजित थे, परंतु धौरा एक लौ, धौलावीरा एक लौता ऐसा नगर था जो तीन भागों में विभाजित था। पश्चिमी वाला एरिया, पूर्वी वाला एरिया, ये तो आपको पता है। पश्चिमी क्षेत्र को क्या बोलते थे, दुर्ग क्षेत्र, वेस्ट वाले को, और ईस्ट वाले को कहते हैं निचला नगर या पूर्वी क्षेत्र। इनके बीच में एक मध्य नगर था, याद रखिएगा क्या था इनके बीच में, एक मध्य नगर। तो धौलावीरा एक ऐसा नगर है जो तीन भागों में विभाजित था। नेक्स्ट है तीन सूचना पट मिला है। बार बार एक क्वेश्चन आता है कि एक सूचना पट या नोटिस बोर्ड कहाँ से मिला है, तो धौलावीरा ऐसी जगह है जहाँ पर एक सूचना बोर्ड मिला है और वो सूचना बोर्ड लकड़ी के फ्रेम था, उस पर एक पत्थर पर कुछ चिन्ह अंकित है और उसके ऊपर फ्रेम हो रखा है लकड़ी का, लेकिन ये आज तक हमसे पढ़ी नहीं जा सकी, इसीलिए इसको बोला जाता है रहस्यमयी लिपि। इसीलिए हमने इसे कहाँ डाला है, आद ऐतिहासिक काल में। लिपि तो हमारे पास है लिखित, पर हम उसे पढ़ नहीं पाए। और कहाँ से मिला है वो? धौलावीरा।
धौलावीरा से स्टेडियम के भी साक्ष्य मिले हैं।
पानी का सबसे बेस्ट जिसे प्रबंधन कहते हैं ना, जल का प्रबंधन करने में सबसे श्रेष्ठ था धौलावीरा, याद रखिएगा। जल प्रबंध के बहुत अच्छे साक्ष्य मिले। पर पानी को रोकने के लिए क्या किया गया था, बांधों का भी निर्माण किया गया, जगह जगह जलाशय बनाए गए पानी की कमी को रोकने के लिए। नेक्स्ट है हमारा कालीबंगा। कालीबंगा हमारे घग्गर नदी पर स्थित है और किसने खोज की है? अमलानंद घोष ने उन्नीस सौ तिरपन से 60 तक। वर्तमान में ये राजस्थान में स्थित है। कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ होता है काली चूड़ियाँ। यहाँ से अग्निकुंड के साक्ष्य मिले हैं। मैंने कहा था ना लोथल और क्या है ये, कालीबंगा से क्या मिले हमें? अग्निकुंड के साक्ष्य। जुते हुए खेतों के भी साक्ष्य मिले यहाँ से, मतलब जोत रखा है शायद खेत को, उसके भी साक्ष्य कहाँ मिले हमें? कालीबंगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये याद कर लीजिएगा, बहुत बहुत बार आता है। दो फसलों को एक साथ बोने के साक्ष्य भी मिले हैं हमें कालीबंगा से। जुते हुए खेत भी हो गए और यानी एक साथ दो फसलों को क्या किया जाता था, बोया जाता था, उसके साक्ष्य भी हमें कालीबंगा से मिले हैं। हल के निशान मिले हैं। अब जब जोत के निशान जुते हुए खेत मिलेंगे तो किससे जोता गया होगा? हल से जोता गया होगा। लेकिन याद रखिएगा जो हल की फाल होती है, आजकल तो हम लोग क्या करते हैं, लोहे का बना देते हैं ना नीचे फाल, ये वाला हिस्सा कुछ इस तरह का हल होता है और ये जिससे वो किया जाता है लोहे का बनाया जाता है। अब उस टाइम पर लोहे का नहीं बनता था, किससे बनता था? लकड़ी का बनता था, याद रखिएगा, लकड़ी या पत्थर से। लोहे का जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे वो लोहे का यूज़ करना नहीं जानते थे, ठीक है। अलंकृत ईंटें भी मिली हैं यहाँ से। कालीबंगा में वैसे ही डिज़ाइनिंग के लिए फेमस है, तो इससे याद रख सकते हैं अलंकृत मतलब ईंट पर अलग-अलग चित्र अंकित होते हैं, ठीक है। भूकंप के भी साक्ष्य मिले हैं यहाँ पर और कच्ची ईंटों से निर्मित एक भवन भी मिला है। यह हमारा चहुदड़ो सिंधु नदी पर था। किसने खोज की थी? एन जी मजुमदार 1931 में, और वर्तमान स्थिति है ये सिंध पाकिस्तान में है। यहाँ से हमें प्रसाधन मंजूषा यानी कि एक मेकअप किट मिला है जिसमें स्पेशली लिपस्टिक और काजल के साक्ष्य मिले हैं। एक खिलौने का कारखाना भी यहाँ से प्राप्त हुआ है और कांसे की बनी इक्का गाड़ी, वर्गाकार ईंटें मिली। और मेन चहुदड़ो किस लिए फेमस था? अपने उद्योग के लिए। यहाँ पर मोहरों का निर्माण किया जाता था।
मोहरों का जिसे कहते हैं ना, बहुत बड़े बड़े वो था, कारखाने थे यहाँ पर। यहाँ पर मोहरें बनाई जाती थी। तो मोहरे का उत्पाद केंद्र भी बोला जाता है इसे और औद्योगिक नगर भी बोला जाता है चौहदड़ों को। एक चौहदड़ों की खास विशेषता है कि यहाँ पर सिर्फ निचला नगर मिला है, याद रखिएगा, सिर्फ निचला नगर मिला है चौहदड़ों में। निचला मतलब जहाँ पर सिर्फ सामान्य लोग रहते थे। यहाँ पर दुर्ग क्षेत्र का अभाव है, याद रखिएगा। यहाँ पर दुर्ग यानी जो पश्चिमी एरिया, पश्चिमी हिस्सा पाया जाता था, जहाँ पर अभाव पाया गया है। यहाँ पर क्या था, सिर्फ पूर्वी क्षेत्र पाया गया जहाँ पर निचला नगर जिसे बोला जाता है और सामान्य जनता रहती थी। तो ये याद रखिएगा, धौलावीरा एक ऐसा एरिया था जहाँ पर तीन भाग पाए गए थे। ज़्यादातर सारे नगर क्या थे, दो भागों में विभाजित थे। और चौहदड़ों क्या था, चौहदड़ों सिर्फ एक भाग देखा गया, चौहदड़ों में एक भाग पाया गया, वो भी पूर्वी हिस्सा पाया गया इसका पूर्वी हिस्सा जिसे निचला नगर के नाम से भी हम जानते हैं। नेक्स्ट है हमारा बनावली। बनावली हमारा सरस्वती नदी के किनारे पर स्थित था और आर एस बिष्ट ने इसकी खोज की थी 1973 में, ठीक है। और वर्तमान में हिसार हरियाणा में है ये जगह। यहाँ से क्या मिला, मिट्टी से बना एक खिलौना मिला है जो हल्का, जो क्या था, मिट्टी से बना हुआ है, ठीक है, खिलौना रूप। जल निकासी का साक्ष्य नहीं मिला यहाँ पर। जो जल व्यवस्था थी सबसे बेकार थी बनावली में, बोला जाता है बिल्कुल जाल बना हुआ था, बहुत ही बेकार थी यहाँ पर जल निकासी का कोई भी साक्ष्य नहीं मिला। तांबे की बनी मछली पकड़ने की छड़ होती है ना, जिससे हम मछली पकड़ते हैं, वो कौन सी मिली है, तांबे से बनी हुई थी। कई बार आ जाता है बंसी या छड़, तो दोनों ही एक है। कहाँ से मिली है मछली पकड़ने का जो छोटी सी छड़ होती है, तो वो मिली है हमारी बनावली से। नेक्स्ट है हमारा रोपड़। रोपड़ कहाँ है हमारा, सतलुज नदी के किनारे। किसने खोज की थी, यज्ञदत्त शर्मा ने रोपड़ जगह की खोज की थी उन्नीस सौ तिरपन और चौवन में। वर्तमान में ये कहाँ है हमारे, पंजाब में। तो रोपड़ से मिला है हमें तांबे की कुल्हाड़ी मिली है रोपड़ से एक, और दूसरा मिला है मालिक के साथ कुत्ता दफनाने के साक्ष्य भी मिले हैं। याद होगा आपको बुर्जा होम से भी हमें मिला था। तो कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं जो हमने पूरे हड़प्पा से लिए हैं। तो लोथल जो था हड़प्पा में, जो लोथल वाला स्थल था, आपको याद होगा क्या, ये बंदरगाह वाला एरिया जो गुजरात में था, इसे हड़प्पा सभ्यता का मैनचेस्टर कहा जाता है। स्टूडेंट क्वेश्चन कई बार आता है कि हड़प्पा सभ्यता का मैनचेस्टर किसे कहते हैं, चौहदड़ो आ जाएगा, बनावली, रोपड़, ठीक है। तो आंसर है उसका लोथल। ना हड़प्पा है ना मोहनजोदड़ो है, क्या है उसका आंसर, लोथल। लोथल को ही हड़प्पा सभ्यता का मैनचेस्टर कहा जाता है, क्योंकि लोथल एक ऐसा जगह थी जहाँ पर एक बंदरगाह था, जहाँ से आयात और निर्यात आसानी से हो सकता था। व्यापार के लिए सबसे अच्छा कौन सी जगह थी वो, वो थी हमारी लोथल। इसलिए लोथल को क्या बोला जाता है, हड़प्पा सभ्यता का मैनचेस्टर। उस टाइम पर मृदभांड यानी मिट्टी से बने बर्तनों का उपयोग होता था, और स्पेशली काले और लाल मृदभांडों का सबसे ज़्यादा उपयोग होता था हड़प्पा सभ्यता में।
उस टाइम पर का जो समाज था वो मातृ सत्तात्मक, मतलब औरत की, जैसे कहते हैं ना, औरत की पावर थी, औरतों को सम्मान दिया जाता था, तो मातृ सत्तात्मक। दूसरा सत, एक और क्वेश्चन आता है, सती प्रथा और दास प्रथा का भी हड़प्पा में क्या था, चलन था, याद रखिएगा। इसका एग्जाम्पल है, कालीबंगा से एक युग्म शवाधान मिला है, मतलब एक पेयर में मिले हैं, ग्रुप में मिले हैं, एक साथ आदमी और औरत के भी मिले हैं। तो बोला जा सकता है कि यानी आदमी के साथ औरतों को दफनाने की प्रक्रिया थी, यानी कि मालिक के साथ सॉरी नौकर को भी दफनाने की थी। तो युग्म शव शवाधान मिला है, मतलब युग्म मतलब पेयर में, ठीक है। युग्म शवाधान कहाँ से मिला है? हमारे कालीबंगा से मिला है। यानी हड़प्पा में क्या थी, सती प्रथा तथा दास प्रथा का प्रचलन था, ठीक है। नेक्स्ट है हड़प्पा सभ्यता की क्या देन है हमें वर्तमान में। तो दशमलव प्रणाली जो हम ये वो निकालते हैं ना दशमलव वगैरह, ठीक है, वो कहाँ से, किसकी देन है हमें? हड़प्पा सभ्यता वालों ने हमें दशमलव प्रणाली दी है। दूसरा है बहुदेववाद का प्रचलन। बहुदेववाद मतलब शिव हो गया, पार्वती हो गई, गणेश हो गए, मतलब एक से अधिक जो हम मूर्ति पूजा करते हैं वो भी किसकी देन है हमारी? हड़प्पा सभ्यता वालों की देन है बहुदेववाद। तीसरा है तंत्र मंत्र और ताबीज़ों का जो प्रयोग किया जाता है, करते हैं लोग तंत्र मंत्र और ताबीज़ों का प्रयोग किया जाता है, वो भी किसकी देन है? हड़प्पा सभ्यता की देन है। आंतरिक और बाह्य व्यापार, हड़प्पा का क्या है, सिर्फ हमारे देश तक ही नहीं थी कि कश्मीर से दैमाबाद महाराष्ट्र तक, हड़प्पा की जो हड़प्पा सभ्यता का जो व्यापार था वो बाहर, मतलब हमारे देश से भी बाहर बाहर था, तो आंतरिक ही नहीं था, भारतीय मतलब बाह्य व्यापार भी बहुत प्रचलित था हड़प्पा में। मैंने कहा मोहरों का प्रयोग, मोहरों का प्रयोग सबसे ज़्यादा हड़प्पा वालों ने हमें दिया है, मोहरों का प्रयोग करना सिखाना। आभूषणों का भी प्रयोग किया जाता था, बोला जाता था कि उस वक्त आदमी और औरत दोनों ही आभूषणों का प्रयोग करते थे, ठीक है। नेक्स्ट है स्वास्तिक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, निशान लगा लीजिए। जो हमारा स्वास्तिक बनता है, जो हम हर बार पूजा में यूज़ करते हैं, वो भी किसकी देन है? हड़प्पा, हड़प्पा सभ्यता की देन है हमारा स्वास्तिक का चिन्ह। स्टूडेंट्स, अगर आपको मेरी क्लासें अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक भी करें प्लीज़। आपका लाइक और सब्सक्राइब से थोड़ा मनोबल कहते हैं ना ऊंचा होता है और मेहनत करने का मन करता है, थोड़ा सा अप्रिसिएशन मिलती है। तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें और ये जो जितने भी पॉइंट्स मैंने आज कराए हैं ये ज़रूर पढ़कर जाइएगा, ये पेपर में आते ही आते हैं। तो चलिए आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार।